आज मैं आपको बहुत ही मज़दार और यमी चीज केक फेक्टरी की ब्रेड बनाना बता रही हूँ ब्रेड बनाना के लिए सबसे पहले आप लूक वाटर में बटर डालें ताकि वो मेल्ट हो जाए उसके बाद उसमें आपने शुगर डालनी है हनी उसमें जाएगा मलैसिस उसमें जाएगा अगर आपके पास मिलता है तो ठीक है अगर नहीं है तो फिर आप ना डाने शुगर जादा डालने मुलैसस भी शुगर के इनका ही बनाओता है तो यह मीठा होता है फिर इंस्टेंट कॉफी इसमें डाल विया और इस मिक्सर को अच्छी तरीकिसे मिक्स कर लेना है अब जो फ्लोर हमने लिया था ब्राउन फ्लोर और वाइट फ्लोर उसमें मैंने इस्ट डाला है इंस्टेंट इस्ट और फिर उसको मिक्स कर लिया है यह इस्ट को पानी में डालने की जोरेत नहीं होती क्योंकि इंस्टेंट होता है यह आपने डारेक्ली फ्लोर में डालना है और यह बहुत अच्छा और जल्डी फूलता है फिर उसके बाद नमक इसमें डाला है कुक़ पाउडर इसमें डाला है सब छीजों को मिक्स करने हैं ची तरह और जो हमारे लिक्विट हमने इंग्रीइडन सारे मिक्स केते हैं वह इसमें डाल दिया और चाहें और इसमें डाल अदिया है इसे बहुत अच्छी बनती है तो आपने इसको गून दाए अच्छी तरीक से 10-15 मिनट इसको गूनना है और फिर इसको बाउल में डाल के कवर करके रखना है और दो गहंटे बाद देखें किना अच्छा पूल गया और यह चार गहंटे बाद देख सकते हैं आपके चार गहं इस्ट बहुत अच्छा है और अच्छी तरीक सिर्फ जो बैड हमारी राइस हो गई है अब इस पॉइंट पर वन मिनट इसको मैं और गूंदूंगी जादा नहीं कोड़ा वन से टू मिनट से अपने इसको ऐसे गूनना है और फिर आप इसको कोई भी जो शेप आपको पसं हुआ कि आप उप संदाय दे सकते है इस तरीका सिसको गूर लेंके पहले कि शेप देने के बाद इसको फिर दो गंटा राइस होने के लिए हमने रखना है ठीकि जी मैं इसको काड रियू हुआ दो ब्रेड बना रही हूं से इसको कट कर लिया और आप देख सकते हैं कि मैं इसके उपर आप ओर्च लगाएं बहुत अच्छा लगता है फ्लेवर भी अच्छा आता है तो मैं इसके उपर ओर्च लगाएं अब मैं इसको दो घंटे राइज होने के लिए छोड़ें करूंगी प्लास्टिक शीट से और ये दो घंटे बाद आप देखें कि कितने अच्छी दिग्री बे और ये 35 मिनट्स पकें क्योंकि एच्छी मोटी ब्रैटी तो 35 मिनट्स पकेंगी अगर छोटे बना दो तो वो 15 मिनट 20 मिनट भी ले सकते हैं बड़ इस ब्रैट टेक 35 मिनट्स और आप ये बिग्कुल रड़ी है होप यू गाइस लाइक तर वीडिय तो मज़दार अब चीस्केक फेक्टरी की ब्रैट बनाएं और इंजॉय करें